नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। बता दें कि Nawab Malik की हाल ही फिलहाल में गिरफ्तारी हुई है और जो एनसीपी नेता Nawab Malik की गिरफ्तारी के बाद अभी जो खबर निकलकर सामने आ रही है वो ये आ रही है कि अब शिवसेना के एक और नेता Yashwant Jadhav के Mumbai स्थित आवास पर आयकर विभाग ने छापेमारी की है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। इस वक्त की बड़ी आपको बता दें कि खबर है ये एक, जहां पर Nawab Malik का जो है एनसीपी के नेता, उनकी गिरफ्तारी के बाद अब Yashwant Jadhav के Mumbai स्थित आवास पर, उनके कई और ठिकानों पर जो है आयकर विभाग लगातार छापेमारी कर रही है। आयकर विभाग की टीम ने बीएमसी की स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन Yashwant Jadhav के घर छापा मारा है और यहां उनके ठिकानों पर छापेमारी की जा रही है। हालांकि अभी तक ये बात साफ नहीं हो पाई है कि आयकर विभाग की तरफ से ये छापेमारी किन कारणों की वजह से की जा रही है। इसके पीछे का जो मुद्दा है, इसके पीछे का जो वजह है, ये अब तक साफ नहीं हो पाया है कि कौन सी ऐसी वजह है जिसकी वजह से Yashwant Jadhav के घर पर लगातार जो है आयकर विभाग द्वारा छापेमारी की जा रही है। लेकिन आपको बता दें कि अलग-अलग जो उनके ठिकाने हैं इस पर आयकर विभाग की अलग टीमें पहुंच रही है और वहां पर जो है तलाशी ली जा रही है। यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि Nawab Malik ने, Nawab Malik को ईडी ने अभी हाल ही फिलहाल में गिरफ्तार किया है और फिलहाल ईडी की हिरासत में है Nawab Malik. और आयकर विभाग की टीम यशवंत Mumbai स्थित दूसरे घर पर भी छापेमारी की जो कि मझगांव में स्थित है। यानी एक के बाद एक जो आवास है, जो ठिकाने है, वहां पर छापेमारी की जा रही है, कुछ तलाशी ली जा रही है। लेकिन ये किस चीज की तलाशी ली जा रही है, कौन से मामले को लेकर जो है ये पूरा जो है विवाद इस वक्त देखने के लिए मिल रहा है, कौन से मामले को लेकर आयकर विभाग जो है लगातार एक सर्च का जो ऑपरेशन है वो चला रही है। यशवंत अलग-अलग ठिकानों पर इस तरीके देखने के मिला कि यशवंत के यहाँ पर ऐसी क्या बातें हुई है, ऐसा क्या कुछ मिला है उन्हें इन्फॉर्मेशन, ये अब तक साफ नहीं हो पाया है कि किस बेसिस पर छापेमारी की जा रही है। गौर करने वाली बात यह भी है कि ईडी ने Nawab Malik को जब हिरासत में लिया था तो उसके बाद कांग्रेस, शिवसेना और एनसीपी के कई सारे कार्यकर्ता और जो है कई सारे जो नेता है वो उनके खिलाफ, ईडी के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे थे। जैसे ही Nawab Malik की गिरफ्तारी की खबर सामने आई, ईडी उन्हें लेकर बाहर निकल रही थी तो ईडी की जो Mumbai स्थित ऑफिस था उसके बाहर भारी भीड़ जो है देखने के लिए मिली। काफी ज्यादा लोगों का जो जमावड़ा है वहां देखने के लिए मिला था। इस प्रदर्शन में Yashwant Jadhav ने भी हिस्सा लिया था और इसके साथ ही यशवंत यादव स्थायी समिति के सदस्य हैं। वो लगातार भारतीय जनता पार्टी पर जो है गुमनाम कंपनियों के जरिए पैसे की हेराफेरी का आरोप लगाते रहते हैं। और ऐसे में आप देख सकते हैं कि इस वक्त Yashwant Jadhav की भी मुश्किलें बढ़ रही है और एनसीपी के नेता के बाद अब शिवसेना के इस नेता के ऊपर अब आयकर विभाग की जो है कार्रवाई देखने के लिए मिल रही है। वहीं Nawab Malik की गिरफ्तारी के बाद महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री अजीत पवार ने भी कई मंत्रियों के साथ धरना दिया था।
हालांकि इस धरने में शिवसेना का कोई भी नेता वहां नहीं पहुंचा, लेकिन कुछ घंटों बाद शिवसेना के नेता और प्रदेश सरकार के मंत्री सुभाष देसाई वहां पहुंचे हुए थे और धरना में हिस्सा लिया। बता दें कि आदित्य ठाकरे और Sanjay Raut उस समय उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए प्रचार में व्यस्त थे और ऐसे में यह पूरा मामला देखने के लिए मिला, जहां पर यशवंत भी वहां पर मौजूद थे और वो भी इस प्रदर्शन का हिस्सा थे जब एनसीपी नेता Nawab Malik को गिरफ्तार किया गया। आपको बता दें एनसीपी नेता के घर पर सुबह पांच बजे ED की टीम पहुंची थी और वहां पर उनसे बातचीत की गई। सुबह सात बजे वहां से ED की टीम Nawab Malik को लेकर निकली अपनी Mumbai स्थित ऑफिस में और वहां पर सात बज के पैंतालीस मिनट से Nawab Malik से पूछताछ चालू हुई और वो लगातार जो है कई घंटों जो है पूछताछ चली है, पाँच छह घंटे पूछताछ की गई, लेकिन बाद में ये निकलकर सामने आया कि Nawab Malik पूछताछ में ED का सहयोग नहीं कर रहे थे, जिसके बाद ED की तरफ से फैसला लिया गया। इसके बाद जो है आपको बता दें कि जब सहयोग ये नहीं कर रहे थे, इसके बाद Nawab Malik की गिरफ्तारी की जो खबर है वो निकलकर सामने आई। उनकी मेडिकल जांच के लिए भी उन्हें ले जाया गया और उसके बाद ये मामला और भी ज्यादा आगे बढ़ते नजर आया। लेकिन एक बात और देखने के लिए मिली, वो ये थी कि जब Nawab Malik की गिरफ्तारी की खबर भी आ गई, Nawab Malik बाहर भी आए, मुस्कुराते हुए आए, हवा में हाथ लहराते हुए आए, जैसे उनके अंदर जो है कोई गम नहीं था। जब उनकी गिरफ्तारी हो गई उस वक्त भी उनका यही बयान था कि लड़ेंगे और जीतेंगे भी, तो इस तरीके की बयानबाजी वो कर रहे थे, इस तरीके की चीजें वो बोलते नजर आ रहे थे। और ऐसे में अब यूं कह सकते हैं कि maha vikas aghadi की सरकार की पोल जनता के सामने एक के बाद एक खुलती जा रही है। sharad pawar की पोल जो है एक के बाद एक खुलती जा रही है। बता दें कि sharad pawar Anil Deshmukh को काफी ज्यादा करीबी बताया जाता था, तो अभी Anil Deshmukh जो है जेल की सलाखों के पीछे हैं। फिर Nawab Malik और sharad pawar के भी रिश्ते काफी अच्छे थे, तो अब Nawab Malik भी जेल के पीछे चले गए हैं। Sanjay Raut और sharad pawar के भी रिश्ते काफी अच्छे बताए जाते हैं। अब ऐसा कहा, ये भी कहा जा रहा है, ये लोगों का कहना है कि आने वाला जो नेक्स्ट नंबर है वो Sanjay Raut का भी हो सकता है। अब ये इसमें आपको बता दें कि देखने वाली ये बात है कि महाराष्ट्र सरकार की ये जो maha vikas aghadi की सरकार है, ये दिन पर दिन जनता के सामने बेनकाब हो रही है। सिटिंग गृह मंत्री जो थे देशमुख जी, उनका जो है सौ करोड़ का घोटाले में उनका नाम निकलकर सामने आया था। अब Nawab Malik है, Nawab Malik की प्रॉपर्टी डीलिंग कई तरीके से अवैध तरीके से 1993 ब्लास्ट में शामिल कई सारे जो आतंकवादी उनके साथ जमीन खरीद बेच का मामला है। तीन करोड़ पचास लाख रुपए की जमीन है, लेकिन उसको उन्होंने बीस से तीस लाख रुपए में ही खरीद लिया है। और इसमें जो लोग इन्वॉल्व है उसमें दाऊद से जुड़े हुए लोग हैं, हसीना पारकर से जुड़े हुए लोग हैं और इन लोगों के नाम शामिल आ रहे हैं। और इसी को लेकर ही ED ने उनसे पूछताछ भी की थी, क्योंकि जो दाऊद के भाई पकड़े गए कास्कर, तो कास्कर ने ही Nawab Malik का नाम भी लिया था, जिसके बाद ED को इसके खिलाफ कुछ सबूत भी मिले थे, जिसके बाद Nawab Malik को ले जाया गया था। तो साफ तौर पर Nawab Malik का जो है नाम सामने आया। अब उसके बाद जो है Sanjay Raut के ऊपर भी कई सारे मामले निकलकर सामने आ रहे हैं। कोविड सेंटर घोटाला निकलकर सामने आया, एक हजार 36 करोड़ की जमीन में जो है हेरफेर का मामला निकलकर सामने आया। एक दो और घोटाले है जिनमें उनका नाम निकलकर सामने आ रहा है। इसके साथ ही आपको बता दें कि भावना गवली जो है इनकी सांसद, उनके खिलाफ भी फर्जीवाड़ा और पैसे हेरफेर करने के मामले निकलकर सामने आए हैं। इसके साथ ही और भी इनके तकरीबन तेईस ऐसे जो महाविकास अघाड़ी की सरकार के अंदर तेईस ऐसे मंत्री हैं जिनके ऊपर एक के बाद एक अलग अलग मामले में फर्जीवाड़ा, धोखाधड़ी, पैसे की हेरफेर, जमीन में हेरफेर, प्रॉपर्टी के लेन देन में हेरफेर करने का जो मामला है ये निकलकर सामने आया, जो अलग अलग मामले में जांच चल रही है। तो साफ तौर पर ये महाविकास अघाड़ी की जो सरकार है, जो इस वक्त जहां पर Sanjay Raut और आदित्य ठाकरे आके उत्तर प्रदेश में लोगों को प्रवचन दे रहे हैं और कह रहे हैं वोट करना चाहिए, उनके खुद के गढ़ में जो है बहुत ही ज्यादा तबाही मची हुई है। एक के बाद एक वरिष्ठ नेता, एक के बाद एक बड़े जो नेता है उनका नाम कई सारे मामलों में सामने आ रहा है और राष्ट्र सुरक्षा से जुड़े हुए मामले में सामने आ रहा है। बम ब्लास्ट के आरोपियों के साथ नाम जुड़ता हुआ सामने आ रहा है। तो ऐसे में इन लोगों की एक तरफ गिरफ्तारी हुई थी, दूसरी तरफ Sanjay Raut और आदित्य ठाकरे वोट मांगने के लिए गए हुए हैं। तो कैसे लचर व्यवस्था है महाराष्ट्र में, इससे ही आप समझ सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें कि Yashwant Jadhav की भी मुश्किलें बढ़ गई है, बीएमसी के चेयरपर्सन है और ऐसे में अब उनके यहाँ भी छापेमारी की गई है। आयकर विभाग उनके भी अलग अलग ठिकानों पर जो है Mumbai के एक आवास पर उन्होंने पहले छापेमारी की, उसके बाद Mumbai के दूसरे जो मझगांव वाला आवास है वहां पर भी वहां पर भी जो है आयकर विभाग गई, वहां पर भी उनके तरफ से कुछ चीजें जो है ढूंढी, सर्च की गई। लेकिन किस बेसिस पर छापेमारी की जा रही है अभी से लेकर आयकर विभाग की तरफ से कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आया है। लेकिन इससे साफ तौर पर है कि मामला जो है काफी ज्यादा गंभीर है और यही कारण है कि अब एक के बाद एक ये जो नाम है ये निकलकर सामने आ रहा है, पोल खुल रही है, तार जुड़ते नजर आ रहे हैं। और ये तार कहाँ तक जुड़ते हैं, कौन से और बड़े लोगों के और बड़े नेताओं के नाम निकलकर इस पूरे मामले में सामने आते हैं, ये तो आने वाले वक्त के साथ ही साफ हो पाएगा। तो ऐसे में आपको बता दें कि ईडी एक टीम लेकर Mumbai के शिवसेना के जो नेता है यशवंत Yashwant Jadhav, उनके घर पहुंचे और रिपोर्ट्स के मुताबिक ईडी जाधव से कई सारे मुद्दों पर बातचीत करी है। कई सारे जो मामले हैं उसको लेकर वो बात कर रहे हैं, कई सारे मुद्दे जो है उनसे पूछताछ की जा रही है, कई सारी जो चीज़ें हैं उनसे पूछी जा रही है। और इसके बावजूद जो स्थायी, क्योंकि वो जो Mumbai नगर निगम के स्थायी समिति के अध्यक्ष और शिवसेना के नगर सेवक हैं, बता दें कि पिछले कई दिनों से ईडी शहर में लगातार नेताओं के पास जा रही है और उनसे पूछताछ कर रही है। मामला क्या है, मुद्दा क्या है, ये अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाया है। अलग अलग मुद्दे हैं, अलग अलग कारण बताए जा रहे हैं, लेकिन ईडी इस वक्त काफी ज्यादा सक्रिय है, आयकर विभाग जो काफी ज्यादा सक्रिय नजर आ रही है और ईडी के निशाने पर महाविकास आघाड़ी सरकार के कई बड़े नेता हैं जिन पर जल्द ही गाज गिर सकती है। हालांकि अभी साफ नहीं हुआ है कि जाधव ने ईडी के किस विषय में पूछताछ कर रही है, लेकिन यह जानकारी मिली है कि यह पूछताछ आगामी Mumbai के नगर निगम चुनावों के मद्देनजर किया जा रहा है। बताया जा रहा है कि अब पूछताछ से शिवसेना के लिए एक बड़ा झटका निकलकर सामने आने वाला है। तो शिवसेना के लिए बड़ा झटका है और ये उम्मीद की जा रही है कि आने वाले वक्त में शिवसेना की मुश्किलें और भी ज्यादा बढ़ने वाली है। तो ऐसे में आपने ये पूरा मामला जाना कि ये पूरा मामला है क्या और इस पूरे मामले में किस तरीके से आयकर विभाग द्वारा कार्रवाई की जा रही है। तो इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं।